नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। मैं Rubal Dhankar और आज आपके लिए लेके आया हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो जिससे आपके थोड़े से मिथ और थोड़े से डाउट क्लियर होंगे। जैसे कि आपने पिछली बहुत सारी वीडियोस में देखा होगा कि एलिगेशन लग रहे थे कि नेचुरल बॉडी नहीं बन सकती, नेचुरल बॉडी ट्रांसफॉर्म नहीं हो सकती, और बहुत सारे लोगों ने उस उन वीडियोस को गलत ले लिया, जिसकी वजह से उनका मनोबल टूट गया है और वो डीएम करते हैं कि आप भैया सच में ही बॉडी नहीं बनेगी या हमारी बॉडी नहीं बनेगी या नेचुरल बॉडी बन ही नहीं सकती। तो आज इस वीडियो में बहुत सारे डाउट और बहुत सारे मिथ मैं क्लियर करने वाला हूँ। देखिए, सबसे पहले कि नेचुरल बॉडी बन सकती है, बहुत ही बेहतरीन बन सकती है, लेकिन हम जो बात कर रहे थे वो वीडियो में ये थी कि नेचुरल बॉडी बन सकती है, लेकिन एक लो बॉडी फैट यानी कि four to five six percent body fat naturally जाना हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं है। इतना फर्क है। अब बात करते हैं Fitness की। अब हम तीन जने आपको वीडियो में दिखाई देंगे, एक मेरा छोटा भाई, एक मेरा दोस्त है, और हम तीनों ही अलग कैटेगरी के हैं और उनके हम तीनों के थ्रू मैं आपको कुछ समझाने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं अपनी ही बात कर लूँ। मैं 19 से 20 साल से वर्कआउट कर रहा हूँ और मैं एक्टोमॉर्फ में आता हूँ। मेरी बॉडी जब भी मैं जिम छोड़ता हूँ या डाइट छोड़ता हूँ तो श्रिंक होना शुरू हो जाती है, लेकिन मेरी बॉडी पे कभी भी फैट नहीं चढ़ता। इसका बेनिफिट मैं लेता हूँ, शादी हो, पार्टी हो, घूमना हो, फिरना हो, सब में मैं दबा के खाता हूँ। मैं डिसिप्लिन आदमी भी हूँ, लेकिन मैं अनडिसिप्लिन भी होता हूँ जब मैं इंजॉय करता हूँ लाइफ को। वही चीज़ अब मेरे से डिफरेंट दूसरा मेरा भाई है, अभी आपको मिलाता हूँ उससे। ये है विवेक और ये गवर्नमेंट सर्वेंट है, जूनियर असिस्टेंट के पद पे दिल्ली सरकार में सेवा दे रहा है। तो पहली बात तो ये बता दूं, इसकी हाइट और मेरी हाइट दोनों में डिफरेंट है। इसकी हाइट हमारी जेनेटिकली जो फैमिली की हाइट है पाँच फुट सात इंच वो है। दूसरी बात कि ये वर्कआउट कर रहा है दो हज़ार सात सात आठ से, लेकिन इसकी बॉडी का कभी भी इसका ये गोल नहीं रहा कि मेरे को रिप्ड रहना है या मेरे को मस्कुलर बनना है या मेरे को बहुत सारी चीज़ें करनी है बॉडी में या मेडिसिन वगैरह यूज करनी है।
सात आठ।
लेकिन ये वर्कआउट डेली करता है, चाहे थोड़ा सही ज़्यादा सही करता डेली है, लेकिन इसको अपने ऊपर कंट्रोल नहीं है फूड पे। इसे शादी ब्याह में कल भी जब मैं इसका बैग देख रहा था जिम से मैं चिकन लेके आया, इसके बैग में गज्जक रखी थी। तो ये डिफरेंट है मेरे से, इसको मीठा बहुत पसंद है। अब दूसरी बात, जब इसने डाइट की, जब इसने 21 से कितने दिन का प्रोग्राम था, प्रॉपर 25 दिन इसने hard core training with diet, क्योंकि ट्रेनिंग तो बहुत सालों से कर रहा है, ट्रेनिंग तो आती है, डाइट की तो इसकी बॉडी चेंज हुई और जो मैंने यूट्यूब पे और इंस्टाग्राम पे पोस्ट भी की थी।
इक्कीस से पच्चीस दिन किया था।
अभी जैसे ही उसने 26वां दिन लिया और खाना शुरू किया, अब इसका आप टी शर्ट उतारिए, शर्माने वाली बात नहीं है, सब अपने भाई बंधु है। अब पेट छोड़ दो, ये है इसकी रियल बॉडी। लेकिन ये पुश कर सकता है, पुश करने के बाद जैसे ही दोबारा नॉर्मल लाइफ पे आएगा इसकी बॉडी खराब होगी। मतलब कहने का ये है कि लाइफ में बहुत सारे काम होते हैं, जीने के तरीके होते हैं। हम लगातार एक जॉब करते हुए 12 घंटे मोटिवेट, 24 घंटे मोटिवेट नहीं रह सकते। इसलिए ये एक शेड्यूल के लिए, एक प्रॉपर टाइम के लिए हार्डकोर ट्रेनिंग करता है, उसके बाद नॉर्मल लाइफ पर आता है, इसलिए इसकी बॉडी का टाइप ये है। अब मैं दूसरे बंदे से आपको मिलाता हूँ। चलो, दूसरा बंदा अगर कहूँ तो मेरे को अपना रूप दिखाई देता है उसमें। मैं बहुत पैशनेट था एक टाइम पे, बहुत मेहनत करता था। तो आजा, 20 साल का पूरा भी नहीं है, मतलब ये जब मैं जिम जाया था जब ये पैदा हुआ था। और इसका बॉडी टाइप बहुत खूबसूरत है, प्योर नेचुरल। इसके आर्म्स देख लो, थोड़ा नॉर्मल खड़ा हो, इसके आर्म्स देख लो, इसकी चेस्ट देख लो, बॉडी की सिमेट्री देख लो, हर चीज बहुत खूबसूरत है। शायद ये कल भी शादी में गया था और शादी में जाने से पहले इसने अपनी कौन सी मिल ली थी, उसमें क्या था,
चौथी, फोर्थ में राइस और एग।
राइस और एग। और ये हार्ड कोर ट्रेनिंग करता है, बल्कि अभी तो मेरे साथ ही कर रहा है और हम दोनों एक घंटा बहुत हार्ड कोर ट्रेनिंग करते हैं। अब ये अपनी आपको बॉडी दिखाएगा। ये इसकी फिजिक है, माशाल्लाह बहुत अच्छी है, लेकिन ये सर्टिफाइड ट्रेनर भी है। एक चीज और आपको बता दूं, 20 साल की उम्र में सर्टिफिकेशन भी किया हुआ है। और ये जितना हार्डकोर डाइट कर लेता है ना, उतना शायद मैं भी नहीं कर पाता। लेकिन फिर भी इसकी बॉडी इतनी रिप्ड या इतनी extra ordinary fatless, fat loss हो ही नहीं पाता। उसका रीजन है क्योंकि एक लिमिट होती है, साल लगते हैं, मेहनत लगती है। एक 3 महीने 6 महीने में वो हार्डकोर बॉडी नहीं बन पाती। दूसरी चीज़, जब आप जिम शुरू करते हो ना तो आपको बहुत चाह होती है कि मैं कुछ भी करके, कैसे भी करके ये सप्लीमेंट यूज़ कर लूँ, वो कर लूँ। तो इसकी बॉडी पे भी साइड इफेक्ट हुए थे जब इसने एक बार सप्लीमेंट लिया था बाहर से, और इसको बहुत सारे बैक एक्ने हो चुके हैं, जिसका इसने हर एक डॉक्टर को दिखा लिया है। ना तो लीवर में कोई दिक्कत है, ना किडनी में कोई दिक्कत है, ना कुछ ऑर्गन में कोई दिक्कत है, लेकिन इसके पिंपल जा नहीं रहे। Because जो गाजियाबाद वाला सप्लीमेंट पकड़ा गया है ना, वो इसी तरह का सप्लीमेंट होता है कि आपको अंदर से वो ख़त्म कर देता है। जितना क्लीन डाइट ये रखता है ना, हम कहीं बाहर जाते हैं, कहीं भी कुछ काम होता है तो ये प्रॉपर डाइट करता है। मैं नहीं कर पाता, मैं बाहर जाता हूँ तो मुझे पता है मैं ड्राइव करूंगा। मैंने बहुत सारी वीडियो में दिखाया आपको कि मेरे को ड्रिंक चाहिए, ड्रिंक मतलब यार कुछ भी पीने के लिए, जूस भी चाहिए और मेरे को खाने के लिए चाहिए। ये वैसे नहीं करता, ये प्रॉपर मील अपनी लेके चलता है और इस उम्र में डेडिकेशन है। लेकिन कितने साल से वर्कआउट कर रहा है? दो, अभी तक इसकी बॉडी का फैट 8% से नीचे नहीं आया है।
दो साल से।
तो यही मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि जितना हार्डकोर ट्रेन ये करता है और डाइट ये करता है, वो करना बहुत मुश्किल है। अब आती है बात कि एक वीडियो मैंने देखी थी जिसमें आ, हमारे जो सीनियर हैं, हमारे बहुत, मेरे बहुत दिल के खास है, उन्होंने एक उदाहरण दिया था कि गुरु द्रोण ने कौरवों को भी ट्रेन किया था, लेकिन अर्जुन बना था एक। यहाँ मैं उनसे एग्री नहीं करता, वैसे मैं उनसे बहुत प्यार करता हूँ, लेकिन इस बात को मैं एग्री नहीं करता, because गुरु वही श्रेष्ठ है जो अपने नालायक स्टूडेंट को अर्जुन बना सके। पहला गुरु वही होता है। आपने एक अभी मूवी देखी होगी ओटीटी प्लेटफॉर्म पे, नाम नहीं बताऊंगा, छलांग मूवी है। उसमें हीरोइन हीरो को सिर्फ यही कहती है कि तू ट्रेनर बनना है ना, तो अच्छे बच्चों को तो कोई भी ट्रेन कर सकता है, नालायक को ट्रेन करके जिताना वो मेन होता है कोच। तो मैं अगर कोचिंग करता था, मैंने जितने बच्चों को कोच किया है, वैसे मैं इतना बड़ा ट्रेनर हूँ नहीं, तो मैं दिल और जान अपनी लगा देता था। लेकिन मुझे लगता है कि यहाँ पे दिल से काम करने का इस इंडिया में कोई फ़ायदा नहीं है, तो इसलिए मैं अभी ट्रेन नहीं करता हूँ, क्योंकि मुझे जब किसी के हाथ होता हूँ तो मैं दिल से हो जाता हूँ। अभी इसको मैं कोई भी जो ज़रूरत होती है ये पूछता है तो मैं इसको दिल खोल के बताता हूँ, और जितनी भी थोड़ी बहुत मुझे एक्सपीरियंस और नॉलेज है मैं शेयर करता हूँ। नेचुरल बॉडी बन सकती है और इससे खूबसूरत बॉडी क्या होगी, ठीक है। कभी भी अपने मन में ये मत लाइए कि नेचुरल फिजिक नहीं बन सकती। मैं भी यही कहता हूँ, राजवीर भी यही कहता है, Jeet selal भी यही कहते हैं, सब ये कहते हैं नेचुरल फिजिक बन सकती है। बात आती है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिप्ड और स्टेज की। अब बात खत्म होते होते एक बात और मैं कह देता हूँ कि Bodybuilding, अब अब नेचुरल के बारे में एक मैं शब्द कहना चाहूंगा, नेचुरल, नेचुरल सभी बॉडी बिल्डर होते हैं, नेचुरल नेचर के खिलाफ है बॉडी को बनाना। अगर ये नेचर ने हमें दिया होता तो इसकी बॉडी भी होती, कैमरे के पीछे जो लौंडा है उसकी भी फिजिक होती, उसके भी बाइसेप्स होते, सिक्स पैक एब्स होते, लेकिन नहीं होते। रीजन, क्योंकि भगवान ने हमें ऐसा बनाया नहीं। हम प्रकृति के खिलाफ वेट लिफ्ट करते हैं, प्रकृति के खिलाफ फूड खाते हैं, तब जाके हम अपने आप को ऐसा टॉर्चर करके बनाते हैं। अगर हम ये नेचुरली होते, जैसे हमें दो आंख, नाक, कान दिए हैं भगवान ने, तो हमें ये फिजिक भी ऐसे ही दी होती। तो ये हम नेचर के खिलाफ है, तो ये नेचुरल वाला वर्ड निकाल ही दो, आज से नेचुरल वाला वर्ड निकाल ही दो। अगर आप फिजिक पे काम कर रहे हो तो वो नेचुरल नहीं है। हम प्रकृति को छेड़ते हैं, प्रकृति के खिलाफ जाके अपनी बॉडी को पुश करते हैं, जो कि हमारी बॉडी बनी नहीं। अब मैं यहाँ पे एक बात ऐड कर देता हूँ स्टीरॉयड और नेचुरल की, जो चलता रहता है। देखिए, ड्रग कोई जादू नहीं है, आपकी पावर को इनहेंस कर सकती है, लेकिन dedication, strength, will power, focus ये कभी नहीं ला सकती, बल्कि इन चीजों की कमी कर देगी आपके अंदर। तो ये भूल जाइए कि इसे ड्रग्स से या मेडिसिन से, स्टीरॉयड से आपको will power मिलेगी या आपको कुछ मिलेगा, ऐसा नहीं होता। तो आज की वीडियो का मकसद सिर्फ मेरा ये था कि नेचुरल फिजिक बन सकती है, अपने दिमाग में ये गलतफहमी ना लाएं कि हमने मना किया है या राजवीर ने मना किया है, नेचुरल फिजिक नहीं बन सकती। बन सकती है, लेकिन एक लेवल होता है, एक बॉडी का पुश करने की एक ताकत होती है, उसके बाद आप हार जाएंगे। हार जाएंगे मतलब कि वो चाह नहीं रख पाए, वो चाह पूरी नहीं कर पाएंगे जो आप सोचे बैठे। एक इसमें बात ऐड और कर देता हूँ, अंजू बॉबी जॉर्ज मुझे बहुत पसंद थी एथलीट, जो लॉन्ग जंप की एथलीट थी। तो मैं ओलंपिक देख रहा जब, तो मैं बहुत मतलब एथलेटिक्स को बहुत क्लोजली देखता था, गेम मुझे बहुत पसंद है। शायद मुझे उनका याद नहीं है, लॉन्ग जंप का कुछ रिकॉर्ड था, तो वो रिकॉर्ड अपने ही 6.87 मीटर का अपने ही रिकॉर्ड को वो नहीं तोड़ पा रही थी। क्या उनके पास ट्रेनिंग का शेड्यूल नहीं था? क्या उनके पास बाहर की ट्रेनिंग के कोर्स नहीं थे, कोचेज नहीं थे? क्या उनके पास डाइट नहीं थी, डाइटिशियन नहीं थे? हर एक चीज़ होती है, लेकिन आपकी फिजिक, आपके नेचर को पुश करने के बाद भी एक लिमिट आती है जिसके बाद सब कुछ रुक जाता है। आपने एक चीज़ नोट की होगी कि जब आप ट्रेन करते हो, आप फैट लॉस करते हो, तो शुरू के 15 दिन, 20 दिन, महीने आप बहुत तेज़ी से फैट लॉस करते हो, लेकिन उसके बाद आपकी प्रोग्रेस स्लो होने लगती है और यही वो टाइम होता है जब टूट जाते हैं। जब आप कट करते हो ना, पीक वीक में होते हो या गेम खेलते हो या नहीं भी खेलते हो फोटोशूट में, तो कार्ब का रोल है ना बहुत अलग से प्ले होता है। ग्राम से ऊपर नीचे हो जाती है बॉडी, ग्राम कार्ब से। तो साइंस है लेकिन अप्लाई हो किस पे कैसे होगी वो साइंस नहीं है। एक चीज़ आपको बताता हूँ, जब Bodybuilding की बात आ गई है तो मैंने जो अपने ऊपर एक्सपीरियंस किया तो मैं वही बता सकता हूँ। ड्यूरेटिक्स का आपने नाम सुना होगा, बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं और Bodybuilding में आपको पता भी होगा कि बॉडी से जो, जो आपका स्टोर वाटर रह जाता है उसको डिप्लीट करने के लिए कि मस्कुलर दिखे आपकी बॉडी, वस्कुलर दिखे, फुल दिखे और वाटर आपकी बॉडी में होल्ड ना हो, तो उसके लिए थोड़ा सा ऐड कर लेते हैं लोग, खाते हैं। लेकिन अगर मैं साइंस के खिलाफ जाऊं, यहाँ पे एक चीज़ आपको बताऊं कि आपको 12 लीटर पानी पीना है और वो भी रात को 10 बजे से पहले तक, तो क्या ये साइंस बोलेगी यार 12 लीटर पानी कैसे पिएगा? कोई डॉक्टर मना कर दे, कोई भी नहीं बोले। हम पीते एक महीना, डेढ़ महीना, 7 लीटर, 10 लीटर, 12 लीटर, 13 लीटर तो मैंने पिया। और आपको बता दूं कि इतनी बार वॉशरूम जाता था मैं, इतनी बार टॉयलेट जाता था कि गिनती नहीं कर पाता था, हर 5-10 मिनट में बार बार जाना, लेकिन पीना है। और ये हैबिट है ना, बॉडी बहुत स्मार्ट होती है, लेकिन बॉडी को आदत पड़ जाती है कि पानी पी रहा है तो वॉशरूम जाओ। और जब वो एक टाइम आता है जिसमें हम वाटर को नीचे ले आते हैं, लेकिन बॉडी का रूटीन वही है, वो फ्लश कर रही है। तो ये एक अलग-अलग एक्सपीरियंस और तरीके हैं। तो हर जगह भी अगर Bodybuilding करनी है तो इसको निकाल दो, लेकिन अगर आपको फिजिक पे काम करना है, मैं एक बात बताऊं, मैं जब छोटा था ना, मैं एक फ़ोटो लगा रहा हूँ, ये शुरू में भी लगाऊंगा, अब भी लगा रहा हूँ। यहाँ पे मैं रोज़ सुबह बादाम का हलवा देसी घी में खाता था, दूध में घी डाल के खाता था, और छुआरे होते हैं हमारे साइड में छुआरे, उसका पका हुआ दूध, खजूर में पका हुआ दूध, वो भी पीता था। लेकिन मेरी बॉडी पे कभी फैट नहीं चढ़ा। अब मैं यही चीज़ बोल दूं कि तुम्हें भी खानी है, तुम्हारी बॉडी अलग है। तो भाई हम सब अलग हैं और सबकी लाइफ के एक्सपीरियंस अलग हैं। लेकिन मैं ये कह दूं कि नहीं मेरा छोटा भाई भी वही करेगा जो मैं करता हूँ, तो उसकी बॉडी पे वो अप्लाई नहीं होगा। तो अगर साइंस सेम है तो सब पे सेम आनी चाहिए।
तो ये चीज़ें आपको एक्सपीरियंस आएंगी। लेकिन आपसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, डिमोटिवेट नहीं होना है, मेहनत करनी है। ये लाइफस्टाइल का हिस्सा है। जैसे आप सुबह वॉशरूम जाते हो, ब्रश करते हो और भी काम करते हो, लाइफस्टाइल का हिस्सा बनाओ। Bodybuilding करनी है, स्मार्टली तरीके से करो, अच्छे कोच के पास जाओ, अच्छे से ट्रेन करो, टाइम लो। किसी भी बॉडी बिल्डर की हिस्ट्री पढ़ो, उसे कितने साल हो गए जब जाके वो एक मुकाम पे पहुंचता है। तो स्लो प्रोग्रेस करो। और अगर आपको एक अच्छा बॉडी बिल्डर भी बनना है तब भी एजुकेट होना पड़ेगा। तो मैं यही कहूँगा, मेहनत करते रहो, दिमाग से फितूर निकाल दो। और सबसे बड़ी बात, इनकम आपकी खुद की होनी चाहिए। इसके ऊपर मैं बहुत बड़ी डॉक्यूमेंट्री बनाने वाला हूँ इनकम के ऊपर। अभी ये भी 20 साल का है और मेरे ख्याल से 8-10 हज़ार रुपये मिनिमम कमा पा रहा है। उसका एक रीज़न है कि इतने सारे, अब आप बोलोगे प्रमोशन है, प्रमोशन है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसे क्लिक करो, free of cost associate login होगा। शॉप नाउ में जाके टॉम फोर्स खरीदो। सबसे मेन तो सबसे पहले उसका फायदा सुन लो, एंटी डिप्रेशन, एंजाइटी की प्रॉब्लम होती है उसको दूर करेगा, सोने में आपकी हेल्प करेगा, मसल रिकवरी में हेल्प करेगा, टेस्टोस्टेरोन को बूस्ट करेगा और एंजाइटी की वजह से जो सेक्सुअल प्रॉब्लम होती है उसे दूर करेगा। आजकल डिप्रेशन में बहुत है लोग, तो जाओ शॉप नाउ में उसको खरीदो। उसके बाद लाइफ टाइम पाओ एक के साथ एक मुफ्त कुछ भी वेबसाइट पे। और अगर आप अपना रेफरल कोड किसी दूसरे को शेयर करेंगे तो वहां से आप अर्निंग भी पा पाएंगे 10%। तो ये ऑप्शन मुझे आया तो मैंने बता दिया, मर्जी आपकी है, करना नहीं करना, फूड आपको लेना पड़ेगा। तो Bodybuilding को साइड रख दो, फिजिक को साइड रख दो और नेचुरल का दिमाग में से कीड़ा निकाल दो, क्योंकि हम जो कर रहे हैं वो नेचर के खिलाफ है। लेकिन लंबे समय तक करते रहो मेहनत, इस भाई की तरह डेडिकेशन, डेडिकेशन बना के रखो और लगे रहो, बॉडी जरूर बनेगी, नेचुरली फूड से बनेगी। करोगे आप वही जो आपको अच्छा लगता है। हमारा मकसद है जो हमने एक्सपीरियंस किया है, सबके लाइफ में डिफरेंट डिफरेंट एक्सपीरियंस होते हैं। तो अगर मैंने कुछ गलत बोला तो उसके लिए माफ़ी करेंगे आप वही जो आपको पसंद है। और यहाँ पे एक दूसरे के नेगेटिव कमेंट मत कीजिए कि उनकी प्रोफाइल पे जाके आप कमेंट करें। सबके अपनी लाइफ के अलग गोल्स और अलग एक्सपीरियंस है। मैं जहाँ से निकला हूँ, जो मैंने किया है वो डिफरेंट है, जो उन्होंने किया वो डिफरेंट है, जो राजवीर करता है वो डिफरेंट है, जो अमित करता है वो डिफरेंट है। हम सब अलग अलग पर्सनैलिटी है। एक घर में जो हम करते हैं, हम चार सदस्य होते हैं, सबके अलग अलग गोल होते हैं, सबका सोचने का नज़रिया अलग होता है। जब घर में अलग होता है तो बाहर भी होता है। तो प्यार बनाए, Controversy मत करें और अच्छे से एक दूसरे के साथ मिल के रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, अपने परिवार को स्वस्थ रखें। जय हिंद, जय भारत।